नमस्कार, आज फिर हम हिंदी विषय के अंतर्गत एक vigyapan lekhan लेकर आया हूँ। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछे जाते हैं। निःशुल्क मोतियाबिंद ऑपरेशन शिविर पर लगभग 25 से 50 शब्दों में एक विज्ञापन तैयार कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, विज्ञापन के प्रश्न को भली भांति पढ़कर समझ लेंगे। तो इतना समझ लो, निःशुल्क मोतियाबिंद ऑपरेशन शिविर यानी जो निःशुल्क मोतियाबिंद ऑपरेशन शिविर है उसी पर हमें विज्ञापन तैयार करना है। तो चलो सबसे पहले क्या करेंगे, हम उत्तर लिख देंगे काले पेन से, फिर उसका नीले पेन से लिख देंगे निःशुल्क मोतियाबिंद ऑपरेशन शिविर पर विज्ञापन। ठीक है, और अगर इतना बड़ा आपको ये उत्तर ना लिखना है तो आप उसके स्थान पर सिर्फ vigyapan lekhan लिख दो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब इतना करने के बाद हम पेन और पेंसिल या पेन या स्केल की सहायता से क्या करेंगे, एक बॉक्स बना लेंगे बड़ा सा इस तरह से। ठीक है, छोटा बिल्कुल मत बनाना, बड़ा बन सकता है, बड़ा या मीडियम साइज का। तो ये बनाने के बाद हम ऐसे बॉक्स बना लें या डिजाइन भी कर सकते हैं जैसी इच्छा हो। बॉक्स जब बन जाए उसके बाद हम क्या करेंगे, शीर्षक लिख देंगे। तो ऐस इस प्रकार लिख देंगे शीर्षक, निःशुल्क मोतियाबिंद ऑपरेशन शिविर। ठीक है, फिर उसके बाद हम दो आंखें बना देंगे। थोड़ी हमारी दो आंखें इधर हैं, आप बीचों बीच सेंटर में बना देंगे। और आंख बनाना बहुत आसान है, इस तरह से देखो ये किया, इसको इधर और ये हो गया। बहुत सिंपल सा है, चित्र बना दोगे। ठीक, चित्र बनाने के बाद अब हम क्या करेंगे, दिनांक लिखेंगे, क्योंकि ये भी तो लोगों को पता हो कि किस दिनांक से किस दिनांक तक शिविर लगेगा। तो लिखेंगे दिनांक 5 मार्च से 12 मार्च 2021 तक। इस प्रकार कोई भी डेट डाल दीजिएगा जो आपकी इच्छा हो, सही गलत। ठीक, अब उसके बाद हम स्थान लिख देंगे कि शिविर कहाँ पर लगेगा। प्रेमचंद अस्पताल, पटेल चौरा, जिला गांधीनगर, गुजरात। अब स्थान का नाम भी जो इच्छा हो आप अपने मन से लिख सकते हैं। ठीक, अब फिर लिख देंगे यहाँ पर क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी। तो पहला लिख दिया जांच निःशुल्क, ऑपरेशन निःशुल्क, दवाएं निःशुल्क, देश के प्रसिद्ध डॉक्टरों द्वारा ऑपरेशन। ये मुख्य बातें हैं जो हमने यहाँ पर लिख दी हैं। ठीक है, फिर उसके बाद से लिख देंगे सौजन्य, यानी किसके सौजन्य से, तो पटेल क्लब गांधीनगर गुजरात, इनके सौजन्य से। कोई क्लब हो सकता है, कोई संगठन हो सकता है, कोई एनजीओ हो सकता है, किसी का भी नाम आप लिख सकते हैं। और यहाँ पर हमने फ़ोन नंबर लिख दिया, ऐसे मोबाइल का एक सिंबल बना दो और इस प्रकार double nine zero seven one zero eight और ये तीन एक्स बना दिए, क्योंकि हम कभी भी परीक्षा में फ़ोन नंबर पता ये सही नहीं लिखेंगे तो उसकी जगह पर ये हमने क्या छिपा दिया और मेल भी लिख दिया, कोई भी मेल आप लिख दो जो इच्छा हो, Patel club at the rate Gmail dot com मैंने ये लिख दिया है। अब उसके बाद क्या करेंगे, एक हमने ये छोटा सा स्लोगन लिख दिया, मानव सेवा सच्ची सेवा है। ठीक, आप भी कोई स्लोगन लिख दो जो आपको उचित लगे। तो इस प्रकार से क्या होगा, ये पूरा हमारा विज्ञापन बनके तैयार होगा। अब ये दिखता कैसा है उसको और देख लेते हैं। जब पूरा विज्ञापन बन जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। देखो, ये आपका उत्तर लिखा है, ये पूरा बॉक्स लिखा है, ये शीर्षक, चित्र, दिनांक, स्थान, विशेषताएं और ये शिविर लगवाने वाले संगठन या क्लब का नाम और ये एक स्लोगन। तो अगर इस तरह से आप साफ सुथरा स्वच्छ विज्ञापन बनाएंगे तो निश्चित तौर में आपको पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। अब आपके मन में आएगा कि हम इस तरह से अशुद्धियों से कैसे बचें, यानी हम जो लिखते हैं वो बिल्कुल सही कैसे हो। तो आप हमेशा एक ही काम करना, जो कठिन या मुश्किल शब्द हों उनका प्रयोग कभी ना करना, उनके स्थान पर ऐसे शब्दों का प्रयोग करना जो आप आसानी से लिख सकते हो और सरल भी हो। तो ऐसा करोगे तो आप अशुद्धियों से बच जाओगे। अब इनका हम अभ्यास कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इस पूरे विज्ञापन को एक बार देखकर किसी कॉपी में बना लेंगे और दूसरी बार बगैर देखकर बनाएंगे और फिर मिलान करेंगे कौन-कौन सी कमियां रहेगी और उनको सुधार कर लेंगे। इस प्रकार आप अभ्यास कर सकते हैं और दूसरे विषयों का भी अभ्यास कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई ऐसा प्रश्न हो जिसमें आपको कठिनाई हो रही तो वो प्रश्न हमें भेज दीजिएगा लिखकर कमेंट बॉक्स में, हम कोशिश करेंगे बनाकर आपके सामने प्रस्तुत कर सकें। तो आशा करता हूं कि आपने विज्ञापन बनाना समझ लिया होगा। तो फिर आप प्रयास करिए और फिर हमें कमेंट करके बताइएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।